So hey guys welcome back to the Kanpuriya on wheels me Tushar UP अठहत्तर से। सो, अभी आपके सामने खड़ी है रॉयल इनफील्ड की Hunter 350 dapper grey colour में। और इस Hunter 350 को ऑन करे हुए आज मुझे पूरे कंप्लीट हो चुके हैं वन ईयर टेन डेज़ एक साल दस दिन कंप्लीट हो चुके हैं मुझे Hunter 350 को ऑन किए हुए। और एक साल दस दिन का एक्सपीरियंस शेयर करूँगा आप सभी लोगों के बीच में कि एक साल दस दिन में मैंने क्या एक्सपीरियंस किया है अपनी Hunter 350 के ऊपर। क्योंकि कुछ लोग हैं जो मेरे कमेंट सेक्शन में आके बोलते हैं कि Hunter 350 में बहुत सारी प्रॉब्लम है, गाड़ी बढ़िया नहीं है, Hunter 350 के इंजन में ओवर Heating का इशू है, Ground क्लियरेंस का इशू है और छोटी छोटी कमियां गिनाते हैं वो मेरे कमेंट सेक्शन में। तो सारी कमियां मैं दूर कर दूंगा इस वीडियो में, क्योंकि भाई कुछ खास कमियां नहीं हैं, उन्हें बड़ा इशू नहीं मानेंगे हम, क्योंकि भाई छोटी छोटी कमियां हर गाड़ी में हो सकती हैं। क्योंकि दो लाख छः हज़ार के बजट में आपको एक परफेक्ट बाइक दी जा रही है, तो छोटी छोटी कमियों को इग्नोर करना चाहिए आपको भाई, क्योंकि एक बेस्ट गाड़ी है रॉयल इनफील्ड की Hunter 350। कैसे बेस्ट है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, एक साल दस दिन की ये गाड़ी हो चुकी है और चली कितनी वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले नौ हज़ार एक सौ इक्कीस किलोमीटर, नौ हज़ार एक सौ इक्कीस किलोमीटर चल चुकी है ये रॉयल इनफील्ड की Hunter 350। और इतनी गाड़ी चलाने के बाद मुझे पूरी तरीके से एक्सपीरियंस हो गया अपनी Hunter 350 के ऊपर कि Hunter 350 में कोई भी प्रॉब्लम नहीं। सबसे पहले बात करते हैं जो लोग बोलते हैं रॉयल इनफील्ड के Hunter 350 में इंजन ओवर Heating का इशू, भाई कोई ओवर Heating का इशू नहीं है। जे वन सीरीज़ का थ्री फोर्टी नाइन सी का इंजन रखा हुआ है इस पर, समझ रहे हो। यही इंजन आपको क्लासिक और मेट्योर में भी दिया जाता है, सेम इंजन है और साढ़े तीन सौ सीसी का इंजन है भाई। आप इसको पचास किलोमीटर चलाओगे तो उसके बाद इंजन हीट करेगा, सीधी सी बात है, और इंजन हीट करेगा। तो भाई इंजन हीट को इशू नहीं बनाते। अगर इंजन हीट करके गाड़ी आपकी बंद हो जाती तो वो एक बड़ा इशू हो सकता है कि गाड़ी में प्रॉब्लम है, लेकिन हालांकि ऐसी कोई प्रॉब्लम आई नहीं, क्योंकि मैंने इस Hunter 350 को नॉन स्टॉप 300 किलोमीटर रन किया हुआ है और 300 किलोमीटर नॉन स्टॉप चलाने के बाद भी ऐसा कोई Heating का प्रॉब्लम नहीं आया। और इसमें Heating टेम्परेचर बताता है आपके मीटर में, अगर आपकी गाड़ी ओवर हीट होगी तो आपको इंडिकेट कर देगी ये गाड़ी कि आपकी गाड़ी ओवर हीट हो चुकी है। लेकिन मैंने नॉन स्टॉप 300 किलोमीटर चलाई, ऐसा कोई इशू नहीं आया, ना ही इंडिकेट हुआ यहाँ पे, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं भाई, आप नॉन स्टॉप इसको 400-500 किलोमीटर चला सकते हो रॉयल इनफील्ड के Hunter 350 को, इंजन Heating की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। अब बात करते हैं हम Ground क्लियरेंस की। जो लोग कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि Hunter 350 का Ground क्लियरेंस बहुत ज़्यादा कम है, नीचे रगड़ जाती, ये हो जाता है, वो हो जाता है, तो भाई वन फिफ्टी एम एम का Ground क्लियरेंस Hunter 350 का, और इसमें लगा हुआ है इंजन कवर, तो Ground क्लियरेंस अभी और भी कम, और भी ज़्यादा कम हो गया है, ठीक है। तो ये भी कोई बड़ा इशू नहीं भाई। कानपुर में क्या है, ब्रेकर बहुत ऊंचे ऊंचे लोग जो प्राइवेट ब्रेकर जो बनवा लेते हैं ना लोग अपने घर के बाहर, वो ब्रेकर बहुत ज़्यादा ऊंचे होते हैं। जो गवर्नमेंट बनाती है वो ब्रेकर भाई इतने ज़्यादा ऊंचे नहीं होते। तो घर के बाहर वालों ब्रेकर से आप जब भी निकालो गाड़ी, थोड़ा देख के निकालो, साइड से निकाल लो, कानपुर में जुगाड़ की कमी नहीं, तो आपकी गाड़ी मेंटेन रहेगी। और इंजन कवर लगा रहेगा तो भाई घिसता है तो सिर्फ यही इंजन कवर ही घिसता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। मेरा भी दो तीन बार घिसा है, आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको भी बड़ा इशू नहीं मानेंगे भाई, Ground क्लियरेंस कम है। मार्केट में और भी गाड़ियाँ आती हैं जिनमें Ground क्लियरेंस और भी ज़्यादा कम होता है। आप जावा देख लो, जावा में Ground क्लियरेंस और भी ज़्यादा कम है, वन फोर्टी फाइव एम एम का है शायद जावा में, तो ये भी एक बड़ा इशू नहीं होगा। और रही बात, अब जो लोग बोलते हैं भाई Hunter 350 में तीन लोग कंफर्टेबल बैठ नहीं पाते, तो भाई ये एक टू व्हीलर है, तीन लोग क्यों बैठो भाई इसमें। इमरजेंसी की बात अलग होती है कि तीन लोग कहीं जाना है एक साथ तो निकल गए, फिर भी तीन लोग बैठ जाते हैं। आप अगर इसमें बैक रेस्ट लगवा लेते हो तो तीन लोग बैठ के जा सकते हो, लेकिन ये एक टू व्हीलर है तो आप दो लोग ही इसमें कंफर्टेबल बैठ पाओगे, ठीक है। तो आराम से तीन लोग बैठ जाओगे जब आप इसमें एक बैक रेस्ट और ऐड करवा लोगे, तो ये भी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। आप तीन लोगों का सोल्यूशन भी मैंने दे दिया, आप बैक रेस्ट लगवा लो, तीन लोग ईजिली बैठ जाओगे Hunter 350 के ऊपर, ठीक है। तो Hunter 350 भाई एकदम बेस्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आप Hunter 350 लेने की सोच रहे हो अभी भी, तो Hunter 350 without any tension, बिना कुछ सोचे समझे आप दो लाख छः हज़ार रुपये लगा सकते हो और ओनर बन सकते हो Hunter 350 के, क्योंकि मैं लिख के देता हूँ इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली Hunter 350 के ऊपर, ठीक है। और अब मैं बात करूँ इसके लुक्स की, तो Hunter 350 पहली बात तो एक क्रूज़र बाइक है, और Hunter 350 में जो मेरा फेवरेट कलर है वो है डेपर ग्रे कलर। किस किस का Hunter 350 में डेपर ग्रे कलर फेवरेट है, कॉमेंट करके बताना। और भाई एक साल दस दिन की गाड़ी हो चुकी है और भाई इंजन चेक करो गाइस, एकदम फुल्ली ब्लैक रखा हुआ है, समझ रहे हो आप। तो गाड़ी चाहे आपकी दो लाख की हो, पाँच लाख की हो, एक लाख की हो, अगर आप गाड़ी ले रहे हो तो भाई उसकी केयर करो, तभी आपकी गाड़ी मेंटेन रहेगी। तो भाई मुझे दो लाख छः हज़ार वेस्ट नहीं करने थे, मैं भी अपनी गाड़ी की केयर करता हूँ। और गाड़ी आप देख सकते हो एकदम वेल मेंटेन रखी हुई है। और Hunter 350 में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, हज़ार का फीचर मिल जाएगा, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी तब आपको मिलेगी जब आप इसमें ट्रिप मीटर लगवा लोगे, उसमें डायरेक्शन वगैरह आप देख सकते हो, तो वो भी आप लगवा सकते हो। एसेसरीज में अराउंड फाइव थाउजेंड का रहेगा, वो भी ऐड करा सकते हो। तो भाई गाड़ी एकदम बेस्ट है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। और Royal एनफील्ड की Hunter 350 पहली ऐसी एक गाड़ी थी जिसमें आपको वन फेट वन फोर्टी सेक्शन का रियर टायर प्रोवाइड किया गया था, जो कि काफ़ी ज़्यादा रोड में जब गाड़ी चलती है तो बहुत ही ज़्यादा इसका लुक जो है वो इनहेंस हो जाता है, बहुत ही बेस्ट लगती है Hunter 350 140 सेक्शन टायर के साथ में। और एग्जॉस्ट नोट की तो भाई बात ही अलग है भाई, एकदम दहाड़ती है गाड़ी। और क्लासिक और मेटोर से इसका साउंड जो है काफ़ी ज़्यादा लाउड है और बेस्ट साउंड है Royal एनफील्ड की Hunter 350 का। तो कमियाँ कम हैं, समझ रहे हो, मतलब बुराइयाँ कम हैं, अच्छाइयाँ भर भर के हैं। तो भाई दो लाख छः हज़ार में इतने सारे फीचर्स और ये बेस्ट साढ़े तीन सौ सीसी का जे वन सीरीज़ का इंजन प्रोवाइड किया जा रहा है आपको। तो भाई अगर आप लेने का प्लान कर रहे हो तो ले सकते हो भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। मुझे भी एक साल दस, एक साल दस दिन हो चुके भाई गाड़ी चलाते हुए, आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई। हालांकि गिराओ पड़ाओगे नहीं तो गाड़ी बढ़िया रहेगी आपकी, वेल मेंटेन रहेगी। तो जिसको ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो और जिसकी कमियाँ जो हैं वो मैंने समझा पाई हो, जिसको लग रही थी Hunter 350 में ये कमी है तो मैंने उसे बताया, और I think अभी वो लोग उस कमी को इग्नोर करेंगे और समझ सकेंगे कि Hunter 350 में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो जिसको ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। बाय बाय, जय श्री राम, राधे राधे।